नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। बहुत बड़ी खबर है samayojan को लेकर, क्योंकि samayojan के बाद बहुत से शिक्षक बहुत इफेक्ट होने वाले हैं। तो पहले खबर पढ़ते हैं, फिर बात करेंगे। तो बेसिक शिक्षा सचिव से हलफनामा मांगा और कोर्ट ने कहा है जल्दबाजी में की जा रही है ये कार्रवाई। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने परिषदीय विद्यालयों में अध्यापकों के samayojan और स्थानांतरण की प्रक्रिया पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने इस मामले में बेसिक शिक्षा सचिव प्रयागराज को व्यक्तिगत हलफनामा दाखिल कर बताने के लिए कहा है कि पूरी कार्रवाई इतनी जल्दबाजी में क्यों की जा रही है। नीरजा और 50 अन्य अध्यापकों की याचिका पर सुनवाई करते हुए यह आदेश न्यायमूर्ति एस सिंह और न्यायमूर्ति डी रमेश की खंडपीठ ने दिया। याचीगण की पक्ष रख रहे अधिवक्ता नवीन कुमार शर्मा ने कोर्ट को बताया कि बेसिक शिक्षा विभाग में छात्र अध्यापक अनुपात के आधार पर शिक्षकों के जिले के भीतर ही samayojan की प्रक्रिया चल रही है। कोर्ट को बताया गया कि सबसे पहले 30 जून 24 की स्थिति के अनुसार विद्यालयों में छात्र अध्यापक अनुपात तय किया जाएगा। उसके लिए वास्तविक प्रयास किए जाएंगे तथा इसके आधार पर यह तय होगा कि किस किस विद्यालय में अध्यापकों की संख्या छात्रों के अनुपात से अधिक है और कहाँ कम है। इसके बाद उन शिक्षकों की पहचान की जाएगी जिनको समायोजित किया जाना है। यह जिले में उनकी वरिष्ठता के आधार पर तय होगा। याचियों के अधिवक्ता ने बेसिक शिक्षा सचिव को 31 जुलाई 2024 के पत्र का हलफनामा हवाला देकर कहा कि सारी प्रक्रिया छः सप्ताह में पूरी करने का निर्णय लिया गया है, जिससे पता चलता है कि विद्यालयों में पदों की संख्या तय करने और समायोजित किए जाने वाले अध्यापकों की पहचान के लिए बहुत कम समय दिया गया है। परिषद के अधिवक्ताओं ने कोर्ट के इस मामले में लिखित जानकारी उपलब्ध कराने के लिए समय की मांग की है। तो आप देख सकते हैं कि मामला कोर्ट में फंसा है और अगली सुनवाई अब 8 अगस्त को होनी है। और कोर्ट ने कहा है कि प्रथम दृष्टया सारी कार्रवाई बहुत जल्दबाजी में की जा रही है। इस मामले में मात्र लिखित जानकारी देना पर्याप्त नहीं है। कोर्ट ने बेसिक शिक्षा विभाग सचिव प्रयागराज को व्यक्तिगत हलफनामा दाखिल करने के लिए कहा है। साथ ही अगली सुनवाई तक किसी अध्यापक के स्थानांतरण पर रोक लगा दी गई है। अगली सुनवाई 8 अगस्त को होगी। और शिक्षकों की बगड़ बिगड़ी है गणित, तो परिषदीय स्कूलों में जिले के अंदर तबादले और samayojan ने शिक्षकों के गणित बिगाड़ दी है। शिक्षकों का कहना है कि प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों का संविलियन होने पर संविलियन विद्यालयों को प्राथमिक के प्रधानाध्यापक के सरप्लस होने के कारण उसी विद्यालय में उच्च प्राथमिक के सहायक अध्यापक के पद पर समायोजित कर दिया गया। दूसरी तरफ तमाम अन्य प्राथमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापकों की आवश्यकता है। नई samayojan नीति में उच्च प्राथमिक विद्यालयों में उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस गणित विज्ञान शिक्षकों का भी गणित बिगड़ा हुआ है। प्राथमिक के प्रधान अध्यापकों की कंपोजिट विद्यालय में सहायक अध्यापक बना देने के से जिन उच्च प्राथमिक विद्यालयों के कंपोजिट होने के बाद छात्र संख्या सौ से कम है, वहाँ ना तो प्राथमिक के प्रधानाध्यापक हैं और न ही उच्च प्राथमिक के प्रधानाध्यापक के पद सृजित हैं। इन स्कूलों में भाषा अध्यापक, गणित, विज्ञान और सामाजिक विषय के एक एक पद सृजित हैं। विसंगति यह हो रही है कि प्राथमिक के प्रधानाध्यापक को उच्च प्राथमिक में मनमाने ढंग से समायोजित करने से छात्र संख्या के आधार दो हज़ार उनतीस तीन सौ चौंतीस में दो हज़ार पंद्रह से नियुक्ति अध्यापक सरप्लस हो रहे हैं। अब इसको पूरे मामले को शॉर्ट में समझते हैं और आसान भाषा में समझते हैं। देखिए, जो समायोजन की प्रक्रिया है ये बहुत समय से चली आ रही है, लेकिन अचानक से अंत आते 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 विभाग बहुत जल्दबाजी में इस प्रक्रिया को पूर्ण करने के मूड में है। जो नीति बनाई गई, सबसे पहली नीति बनाई गई उसमें गड़बड़ हुई, फिर दूसरी नीति बनाई गई उसमें भी विरोध हो रहा है। समस्या यहाँ पर आती है कि यदि आप एडमिशन सितंबर माह तक लेते हैं तो समायोजन की जो तिथि है वो सितंबर क्यों नहीं है। दूसरा, यदि अगर आपको समायोजन करना ही था तो आपने पहले म्यूचुअल ट्रांसफ़र, अंतर्जनपदीय ट्रांसफ़र, इन ट्रांसफ़र के लिए और बारह चार सौ साठ भर्ती, इनके लिए अनुमति क्यों दी गई? पहले आप समायोजन करते, फिर स्थितियों को देखते, फिर चिन्हित करते कि कहाँ ज़रूरत है, क्या है क्या नहीं है, उसके बाद सारी कार्रवाई की जाती है। उसके बाद जो कंपोजिट विद्यालय है वहाँ एक अलग ही समस्या है। <clears throat> देखिए, आप एक चीज़ को समझिएगा, बीच में अभी एक बवाल उठा था कि जूनियर कह रहे हैं कि सीनियर को हटाया जाए और सीनियर कह रहा है कि जूनियर को हटाया जाए। एक छोटा सा एग्जांपल समझते हैं। मान लेते हैं प्राइमरी स्कूल है, आपको पता है सौ के ऊपर की जब संख्या होती है तब हेडमास्टर की पोस्ट सृजित की जाती है। अब मान लेते हैं कि वहाँ पर पहले एक सौ बारह बच्चे थे और हेडमास्टर की पोस्ट थी, हेडमास्टर मौजूद थे और तीन सहायक भी मौजूद थे। ठीक हो गई बात, मामला पूरा सेट है। तीन के हिसाब से देखा जाए तो नब्बे बच्चों पर एक शिक्षक था, हेडमास्टर भी था, सब लोग सही चल रहे हैं। अब बच्चों की संख्या घटकर एक आध साल में नब्बे आ गई है। अब वहाँ पर समायोजन में किसको हटना चाहिए? अगर आप टेक्निकल पॉइंट की बात करते हैं तो टेक्निकल पॉइंट तो भाई साहब ये बनता है कि जब वहाँ पर सौ से कम बच्चे हैं, हेडमास्टर की पोस्ट ही नहीं है, तो वहाँ हेडमास्टर क्या कर रहे हैं? इसका मतलब वहाँ से हेडमास्टर को हटाना चाहिए। लेकिन क्या हो रहा है कि जो सबसे कनिष्ठ है, मतलब जो सबसे छोटा है, जो सबसे बाद में आया है या जिसकी वरिष्ठता सबसे कम है, इसको हटाया जाए और इसका समायोजन कर दिया जाए। इस पूरी प्रक्रिया में कई पहलू हैं, कई समस्याएँ हैं और कई लोगों की अपनी अपनी बातें हैं, जिसको लेकर कोर्ट ने कहा है केवल लिख के एक बार देने से काम नहीं बनेगा, सही से आइए, हलफनामा लेके आइए, सब बिंदु पर सारी बात रखिए, क्योंकि आप देखने में लग रहा है कि आप बहुत जल्दबाजी में हैं और किसी तरीके से इसको निपटाना चाहते हैं, और हम ऐसा होने नहीं देंगे, क्योंकि निपटाने में हमेशा गलत ही होता है, जिसको लेकर फटकार लगी है और फिर से बुलाया गया है और अभी तक रोक लगी है, किसी का samayojan नहीं होगा। और देखते चलिए samayojan samayojan होगा भी या नहीं, और होगा तो ये गाज किस पे गिरेगी। लास्ट वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।